नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारे इस विशेश प्रोग्राम में और दर्शको आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुप कामना हैं और मैं हूँ आपके साथ मेखा कौशिक क्योंकि दीपावली आ गई है तो दीपावली पर हम लोग तयारियां तो बहुत सारी कर रहे हैं घर को सजा रहे हैं चाहे बहार से मिठाईयां ला रहे हैं घर में बना रहे हैं पकवान लेकिन इसके साथ ही साथ सबसे जरूरी चीज होती है दीपावली के दिन मालक्षमी की पूजा करना कैसे आपको ये पूजा करनी है कौन सा आपके लिए शुब महुरत है ये हम आपको बताएंगे आज और इसे बताने के लिए हमार साथ स्टूडियो में मौजूद है जानी माने जोतिशा चार है पंदेत मुकेशा स्ट्री जी पंदेजी बहुत-बहुत स्वाग क्योंकि पंदेजी इस बार हम दीपावली मना रही है इसके विशेश सयूग इस बार क्या है दिनांग 14 नौवंबर सन 2020 चुकि लक्ष्मी पूजन प्रदोश युक्त अमावस्या को इस्थिर लग्न में वह इस्थिर नौमाच में किया जाता है इसलिए शनिवार को ये सारा मौरत आपको मिलेगा इसलिए शनिवार को लक्ष्मी पूजन करना सरुसेश्ट रहेगा तो सर्वार सिद्धिन आमक अति शुब सयोग में पूरे दिन सर्वार सिद्धिन आमक अति शुब योग बन पड़ा है तो ऐसे शुब सयोग के अंदर इस बार मनेगा दिपोसव अर्थार दिपावली का महत्योहार मा लक्ष्मी करेगी धन की वर्षा कुवेर खोलेंगे करदवार शनिरेव करेंगे आपका बेड़ा पार किस तरह से आज जो विशेश सयोग के हम बात कर रहे हैं दिपावली के बात कर रहे हैं तो यह सयोग तो हमने जान लिया लेकिन पंडिजी क्योंकि शुब महुरत में हम सभी पूजा करना चाहते हैं जिससे मा लक्ष्मी के करपा हम पर बरसे तो जानना चाहेंगे इस बार जो विल्कुल आईए सबसे पहले जान लेते हैं महा लक्ष्मी दिपोसव निमित महा लक्ष्मी पूजा का शुब महुरत में शुरुआत करते हैं चोगडिया महुरत से कागच कलम लेकर बैठ जाईएगा लिखते जाईएगा शुब महुरत को तो प्राते काल आड़ बच कर दस मिनट से प्राते काल आड़ बच कर दस मिनट से प्राते काल नो बच कर तीस मिनट तक शुब का चोगडिया रहेगा जिसके अंदर लक्ष्मी पूजन किया जा सकता है उसके पश्याद दौपेर बारा बच के ग्यारा मिनट से दौपेर बारा बच के ग्यारा मिनट से साइकाल चार बचकर बारा मिनट तक दौपेर बारा बचके ग्यारा मिनट से साइकाल चार बचकर बारा मिनट तक चर, लाब और अमरत का शुप चोगडिया रहेगा जिसके अंदर भी मालक्षमी का पूजन किया जा सकता है बैखाते का पूजन किया जा सकता है अपने आफिस के अंदर फैक्टरी के अंदर पूजन किया जा सकता है संध्या समय का मौरत भी आपको बता देता हूँ साइकाल पांच बचकर 33 मिनट से रातरी 7 बचकर 13 मिनट तक शाम को 5 तैतिस से रातरी 7 बचकर 13 मिनट तक लाब का चोगडिया रहेगा इसके अंदर भी आप मालक्ष्मी का पूजन कर सकते हैं तर पश्यात में रातरी 8 बचकर 52 मिनट से रातरी 8 बचकर 52 मिनट से अंत रातरी 1 बचकर 51 मिनट तक रात को 8 बचकर 52 मिनट से अन्तरातरी एक बचकर फ्क्यावर मिनट तक शुब अमरत वच्चार का चोगणिया रहेगा जिसके अंदर भी मालक्षमी का पूजन किया जा सकता है धर्मतरी का पूजन किया जा सकता है अब हम समझ लेते हैं मालक्षमी पूजा की शुब लगन मोरत ये तो मैंने आपको चोगणिया महरत बताया अब मैं आपको मा लक्ष्मी पूजा के शुब लगन महरत बताने जा रहा हूँ तो शनिवार को प्रदोशकाल का जो महरत रहेगा दिनांग 14 नमबर 2020 शनिवार को प्रदोशकाल का जो महरत रहेगा शाम को पांच बचकर 33 मिनट से रातरी आठ बचके बारा मिनट तक प्रदोश काल का मौरत रहेगा जिसके अंदर रक्ष्मी पूजन किया जा सकता है हमारे वो दर्शक जो व्रशब लगन का मौरत धूंडना चाहते हैं व्रशब लगन के मौरत में मा लक्ष्मी का पूजन करना चाहते हैं उनके लिए सायकाल पांच बचकर 37 मिनट से वृषब लगन का महरत जो रहेगा शाम को पांच बचकर 37 मिनट से रातरी 7 बचकर 34 मिनट तक वृषब लगन का महरत रहेगा हमारे वो दश्यक जो सिग्ञ लगन महरत करना चाहते हैं उनके लिए सिग्ञ लगन महरत जो रहेगा मद्धे रातरी बारा बचकर साथ मिनट से रातरी दो बचकर तेईस मिनट तक जो है वो सिंग लगन का महुरत रहेगा आप सबी दश्यक इस महुरत का ध्यान रुखिएगा लाब उठाईएगा जी गुरुजी ये तो आपने हमें बता दिया कि किस तरह से जो महुरत है विशेश यहाँ पर दिपावली पर हम पूजा कर सकते हैं लेकिन इसके अलावा अगर घर की बात करें या व्यापारिक प्रतिष्ठान की बात करें वहाँ पे शुब महुरत क्या है पूजा का ये बिल्कुल पहले मैंने आपको चोगडिया मौरत बताया फिर लगन मौरत बताया आईए अब जान लेते हैं आपके घर पर आपके वेपारिक पैतिस्टान पर आपके आफिस में आपके फैक्टरी के लिए मालक्षमी पूजन का सबसे शुब मौरत कौन सा रहेगा तो आप सभी दशक ध्यान से सुन लीजिए लिख लीजिए समझ लीजिए शरिवार दिनांग 14 नंबर सन 2020 को शाम को पांच बचकर 59 मिनट से 549 से शाम को 6 बचकर 2 मिनट तक 6 बचकर 2 मिनट 549 से 602 तक प्रदोशकाल इस्थिर रशलगन और कुम्ब का इस्थिर नवमाश भी रहेग प्रदोशकाल इस्थिर रशलगन और कुम्ब का नवमाश भी 549 से 602 6 बचकर 2 मिनट तक ये तीनों उसके अंदर मिलेंगे ये लक्षमी पूजन का सरुसेष्ट मौरत रहेगा आप सभी धर्शक ध्यान रखिएगा रशब लगन का जो मैंने आपको बताया था रशब लग पूजन मौरत रहेगा शाम को पांच बच कर 33 मिनट से रातरी आठ बच कर 12 मिनट का जो समय है उसके अंदर सामाने ग्रहस्त आप और हम जैसे जो घर परिवार वाले लोग हैं वो इसमें लक्षमी पूजन कर सकते हैं किसान हमारे जो भाई हैं वो लक्षमी पूजन कर सकते हैं जो सर्विस करते हैं नोकरी पेशा हमारे जो दर्शक है वो इसके अंदर पूजन कर सकते हैं सौंदेर प्रसादन विक्रेता वो इसमें पूजन कर सकते हैं निर्माता भी पूजन कर सकते हैं कपड़े का काम करने वाले हमारे बिजनस में अनाच का काम करने वाले हमारे वायदा बजार का काम करने वाले हमारे विवसाइट दुकानदार मारकेटिंग फाइनेंस इत्यादी वाले जो हमारे होटल मालिक जो हैं जो हमारे अधिया पक्राइटर हैं चाटैंट अधिकारी हैं नोकरी पेशा जीतने भी लोग लगने के अंदर पूजा करनी चाहिए अब ढ़्यान लगने जो मैंने आपको पहले बताए था से लगना रात्री में 12 बच्छा साथ मिनट से राती दो बच्छा 23 मिनट तक उसमें किस किस पूजा करनी चाहिए जितने भी जुडिश्टी से डिलेक्टेक जितने भी हमारे दर्शक हैं जो जज हैं, बजिस्ट्रेट हैं, वकील हैं, डूकेट हैं, न्याला ऐसे सम्द्रेश जितने हमारे दर्शक हैं, पुलिस विभाक से हमारे जितने दर्शक हैं, डॉक्टर्स हैं, केमिस्ट हैं, वैद्दे हैं, दवा निर्माता हैं, इंजिनियर हैं, प कारे स्थाई होता है आप सभी दर्शक फर्स इंडिया नियूज के इस दर्शक जो है हमारे इस समय का शुब महुरत का लाव उठाई तो पंडी जी आपने ये तो हमें बताया कि अलग-अलग लोगों के लिए सबसे अच्छा महुरत क्या है शुब महुरत क्या है लेकिन महां लक्ष्मी पूजन का सरुसेष्ट समय क्या रहेगा वह मैं आपको बताते हूं तो इस बार दिनाग 14 नवंबर सन 2020 को दुल्लप सयोगों के अंदर शनिवार को दिपोट्सव मनाया जाएगा दिपावली का महापर मनाया जाएगा और मालक्ष्मी पूजन का सरुसेष् 549 से शाम का जो समय रहेगा 549 से शाम को छे बच के दो मिनट तक को समय रहेगा वह सरुसेष्ट समय रहेगा क्योंकि 549 जो प्रिजुशकाल भी मिलेगा इस धर विशब लगन भी मिलेगा और साथ में कुम्ब का इस्थे नमाश भी आपको इसम मिलेगा तो 549 से 602 ये जो पीरण रहेगा शाम का ये दिपावली पूजन का लक्षमी पूजन का कुबेर पूजन का दीपदान का जो पूजन है समय रहेगा ये सबसे सरुसेस्ट समय रहेगा आप सवी दर्शक इस समय का लाव उठाईएगा और मालक्षमी की पूजन इसी शुब मौरत में करें तो पंडी जी क्योंकि आपने हमें पूजन का मौरत तो बता दिया और पूजन विधी भी हम आपसे आगी जानेंगे लेकिन सबसे पहले ये जाना चाहेंगे पूजन विधी जानने से पहले कि जिस जगे पर हम पूजन कर रहे हैं उसका विशेश किस तरह से हमें ध्यान रखना है आज जब दिपावली के दिन पूरे दिन सुभा से ही कैसे उसे सजाना है दिखे जोकि दिपावली का त्योहार है मा लक्षपी आज आपके घर वेपार बिजनेस के अंदर प्रवेश करने वाली है तो घर का जो प्रवेश द्वार ही वो प्रवेश द्वार बड़ा साफ सुतरा होना चाहिए सुन्दर होना चाहिए आज जो है बांदरवार जरूर लगाएगा तोरण अवश्य बांदिएगा आम के पत्ते मिल जाए याशोग के पत्ते मिल जाए उसकी तोरण बनाके और घर के मुख्य द्वार पिर अवश्य लगाएगा सात्या स्वस्तिक अवश्य बांदिएगा और उसके सासाथ में संभव हो तो रंगोली भी आज के दि पुजन करना है इस बाद का थ्याप दो लक्ष्मी पूजन के लिए क्या विशेश ध्यान आपको रकना है यह हमने आपको बता आया लेकिन पूजन वी दी क्या है यह हम आपको बताई है लेकन यहाँ रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए कहीं मत जाएगा ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और दर्शकों अब हम आपको बताते हैं कि लक्ष्मी पूजन कैसे करना है तो पंडी जी जानना चाहेंगे कि शुब महुरत में जब हम पूजन कर रहे हैं तो क्या हो पूजन विधी जो बिल्कुल आईए समझ लेते हैं दिपोज सव पर महा लक्ष्मी पूजन की सबसे सरग विधी जो आप घर के अंदर कर सकते हैं अपने व्यपार में पंडीत अगर अगर उपलब्द नहीं भी है तो आप स्वयम कर सकते हैं आप देख रहे हैं कि पूरा पूजा की सामगरी जो है वो यहां पर स्तापित है यही सारी पूजन सामगरी है जो आपको चाहिए होती है जिसके अंदर मालक्ष्मी जी की वगवान गणेश जी की प्रतिमा भी रखी जाती है प्रतिमा अगर उपलब्द नहीं हो तो तस्व किसे मंडल की स्थाप ना कर देते हैं तो थोड़ा विधी विधान से हो और उसको सिंपल तरीकों से समझाने का प्रयास करता हूँ दिपावली के दिशो मौरत में जो मैंने आपको बताया अपने घर में या अपने दुकान में अपने शोरूम में अपने फैक्टरी में उत्तर दिशा से महालक्षमी कुबेर गणेश का जो वासेव भगवान का जो वासेव उत्तर दिशा में हैं तो जब आप पूजा करें तो आपको पूर दिशा की तरफ मुख करना है और रात में संध्या के पश्यात में आप पूजा कर रहे हैं तो उत्तर दिशा की तरफ म करना इस बात का ध्यान रखेगा दौपेर के समय पूजा कर रहें तो पूरुदिशा और संद्या समय में कर रहें तो उत्तर दिशा की तरफ मुख करके आप बैठ जाएगा गरम कपड़े से बने उनी आसन के ऊपर अपना स्टांग घहन कर लीजेगा आचमन कीजेगा आचमन समय एक चोकी जैसे हमने चोकी की स्थापना कर रखी एक चोकी अत्वा बाजोट की आप स्थापना कर लीजिए इस तरह आप बाजोट की स्थापना कर सकते हैं चोकी उस पे लाल वस्तर बिछा के लाल वस्तर बिछा के केसर से उस पर स्वस्तिक का चिन्ने बना सकते हैं हल् लोजिय के लाइड की तरफ भगवान उस्ताप शेशी तरफ मा लक्षमी की सोने की लाऊच्टिक मूर्थि या मनमोर्प चिट्र आपको इस्तापित करना गववान गनेश के राइट एंड साइड ठीक है इस बात का ध्यान रखिएगा और जो भी आपके पास प्रतिमा है चित्र है अगर चित्र है प्रतिमा है तो आपने पुष्प माला उनके उपर आपको स्तापित कर देनी है और उसके साथ में मालक्ष्मी की मूर्टिया तस्व ने बनाके और अगर आपके पास नए नोटों की गड़ी हो तो वह आप रख सकते हैं और नई हैं तो खुले पैसे जो भी आपके पास उब्लब द्रव लक्ष्मी अठात रुपए पैसे उसकी पूजा नहीं करेंगे तो मालक्ष्मी की प्रसंद कैसे होगी तो आपको एक द्रव लक्ष्मी की भी स्तापना करने ध्यान रखे मालक्ष्मी की पूजा के साथ साथ द्रव लक्ष्मी की पूजा भी एक साथ करने ध्यान रखेगा एक पात्र में पांच हल्दी की गाठे एक कोई भी पात्र ले लिए जीगा उस पात्र में पांस तो हल्दी की गाठे स साबुत धनिया, साबुत धनिया, कमल गटे और अक्षत, धनिया, कमल गटे, अक्षत, दुर्वा और कुछ द्रव यानि कुछ रुपय पैसे रखकर उस चोकी के उपर इस्तापित कर दीगेगा, इसके पशार धूप, अगरबती और पांच दीप, शुद्य देशी घी के और अन्य दीपक तेल, तिली के तेल के प्रज्रिट कर लेगा, जल से भरा कलश, जल से भरा कलश भी आपको चोकी पर इस्तापना रखना है, कलश के उपर मोली बान कर, रोली से उसके उपर स्वस्तिक बना सकते हैं, स्वस्तिक बना सकते हैं, और या केसर से स्वस्तिक बना सकत और फिर उसके बाद मा लक्ष्मी जी को आप तिलक करेंगे, छिटा डालके उनको तिलक करेंगे, पुष्वर्पन करेंगे, यदि प्रतिमा हैं तो आप गंगा जल इत्यादी से पंचाह मत इत्यादी से पुष्णाद करवा सकते हैं तत्पशार हाथ में पुष्प, अक्षत, सुपारी या एक दोने के अंदर जल भर लीजिए उसमें अक्षत, पुष्प, सुपारी, सिक्का और जल लेकर सबसे पहले भगवान गणेशी की, मा लश्मी की, कुबेर देव की और सभी आवाहित देवी देवताओं का पूजा का संकल्प करना है उनका आवान करना है, कि है गणेशी माराज, आपकी मैं पूजा कर रहा हूँ, आप आईए बिराजिये, रिद्धि सिद्धि समेच आईए बिराजिये मा संतोशी माता देखिए, मा संतोशी का भी आवान करना जरूरी मा लक्षमी के साथ साथ में तो आप आईए बिराजिये, नव ग्रह की हमको पूजा करनी होती है, शोड़श मातरका की हमको पूजा करनी होती है, तो इन सभी देवताओं का आवान करना पड़ता है, आवान करके उसके पशात उनकी पूजन अर्चन की जाती है, तो मा लक्ष्मी की वववान गनेजी का पूजन करे, शोडश मात्र का पूजन अवश्य की पूजन और प्रधान पूजा में मालक्षमी का पूजन करना है धूब-दीप उन को अरपन करना है उसके पश्यात आप तिली के तेल में या शुद्द देशी घी में सिंदूर टिली का तेल या शुद देशिगी में एक कटोरी के अंदर सिंदोर मिला ली जे सिंदोर मिलाने के पश्राद सब से पहले आपके घर का या आपके ऑफिस का या आपके शोरूम का जो मियन डोर है मुख्यद्वार की जो डेली होती है अपने जो वेपार स्तल के बार वहां सबसे पहले पूजा करनी है तो अपने घर के मुख्यद्वार पर या अपने वेपार स्तल पर जो डेली होती है देली के ओपर जो है उसकी पूजा करनी है और उस पूजा से पहले जो है भगवाद गणे जी का ध्यान करते वे अपने मुख्य द्वार के दोनों तरफ स्वस्तिक का चिन्य बना सकते हैं अपने फैक्टरी ओफिस के मुख्य द्वार पर दोनों तरफ स्वस्तिक का चिन्य बना सकते हैं शुब लाव इत्यादी लिख स तो अपना जो भ्रूमी होता है प्रत्वी जो डेली बोलते हैं उसको उसकी पूजन करने हैं थोड़ा सा अकशचोर उसके उपपर डाल दीजे, कांगों 것으로 डाल दीजे, पुश्च पित्त Hunting से, देली बूल 알ने माहें आप etti लिक न ओका ले जाने युख्तव दवात की अभी हमारे पास यह उपलब्द नहीं है लेकिन आप एक दवात जरूर लेके आएगा उस दवात का पूधन करना है उसके साथ साथ में जब आप पूधन करेंगे दवात का पूधन करेंगे शाही वाली जो दवात उसका पूधन करेंगे तो उससे पहले उस दवात पे केसर स स्वस्तिक का चिंदय बना देंगे मोली बान देंगे मंत्र गंद पुषपादी से दवाथ की subsidies करेंगे उसके पुषात में लेखनी पूजन करेंगे अठाग कलम का पूजन करेंगे उसके उपर मोली बान पेंधिय का उ welcoming ओम लेखनी स्थाई देवे नमाहा, ओम लेखनी स्थाई देवे नमाहा, ओम लेखनी स्थाई देवे नमाहा, इस मत्र से कलम किया हम पूजन करेंगे, तो इस प्रकार हमने पहले शाई का पूजन किया और कलम का पूजन किया, अब आप अपने भई खाते कि अगर आपके पास इस मन्त से गंद पुषपादी से हमको बैखाते की पूधन करनी है उसके पशाथ हमारे घर की जो तिजोरी है हमारे ऑफिस का जो कैश काउंटर है शोरूम का जो कैश काउंटर है तिजोरी है उसकी पूजा करनी है तिजोरी पे भी केसर से स्वस्तिक का चिन्ने बनाना है उस मंत से गंद पुषपादी से हमारी तिजोरी की कैश काउंटर की जहां रुपए पैसे रखते हैं उसकी पूजन करना है निवेद के रूप में प्रशाद की रूप में निवेद अरपन करना है पूजा में रखी जो पांच हल्दी जो मैंने आपको बताई थी साबू धनिया जो मैंने आपको बताया कमल गता जो मैंने आपको बताया पूजा के परशाद में लक्षिप पूजन के परशाद में तिजोरी के अंदर रख देना है इसी प्रकार इलिए आप दुकांदार हैं तो गंद पुषपादी से तुला का यानि तराजु का पूजन करें उसके प प्रक्तर दीप जोती का ओम्शी दिपावले नमाहा ओम्शी दिपावले नमाहा ओम्शी दिपावले नमाहा इस मंत्र से गंदादी उपचारों से दीपक का पूजन करना है दीप मालिकाओं का पूजन करके अपने आचार के अनुसार अपने रिती रिवाज के अनुसार संत् यानि गन्ना पानी फल धान का जनि लाख इत्यादी अरपन करना है धान का लावा खील इत्यादी भगवान शी गनेशी को मा लक्षमी को कुबेर देवताओं को अन्य सभी देवी देवताओं को भोग अरपन करना है लड़ू का भोग लगाना है उसके साथ में जो बर्फी का भोग लगाना है इस प्रकार आप जो है भोग लगाएंगे फलों का भोग लगाएंगे ध्यान रखे सिंगारे के फल लक्षमी पूजन में बहुत मैत्पून है सीता फल बहुत मैत्पून है अनार मा लक्षमी को बहुत प्रसंद है इस प्रकार पांस तरह के फलों का भोग ल अब आब भगवान शी गनेशी की, मा लक्षमी की और भगवान जगदीश्वर की आरती करनी है, परिवार समेट, से परिवार समेट आरती करनी है, उसके बाद अपनी मनो कामना का ध्यान करते वे, अपनी दरिदिता को दूर करने की प्रार्थना करते वे मालक्षमी को भगवान कुबेर को गणेश इमाराज को पुश्माजली करें पूजा में जो हुई कोई गलती है उसके लिए शमा प्रार्थना करें अपने धन में व्रद्दी की अन में व्रद्दी की वंश में व्रद् कि उन सभी देवताओं को प्रतिस्टित हैं, पूजी देवताओं को अक्षत छोड़ते वे विसर्जित करें, ध्यान रखे दिपावली की रात को मंदिर तुलसी माता पीपल आदी के पास दीपस जलाना सभी संकटों से मुक्ती दिलाता है, महा लक्षमी पूजा में तिल का तेल का उप्योग सिस्ट रहता है, अब हाव में आप सरसु के तेल का भी इस्तिमाल कर सकते हैं। तो फिल हाल के लिए हमारे इस खास शो में इतना ही, आप सभी को दिपावली के एक बार फिर से बहुत बहुत शुब काम नाए, नमस्कार